हेलो दोस्तों, आप लोग कैसे हैं? मुझे आशा है कि आप लोग बहुत अच्छे होंगे। आज फिर से हम लोग पढ़ेंगे समाकलन, इंटीग्रल। दोस्तों यदि इस चैनल पर आप नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें, लाइक करना ना भूलें और ये वीडियो अंत तक जरूर देखें यदि आपको बारहवीं क्लास का एग्जाम देना हो तो। चलिए आप शुरू करते हैं दोस्तों। बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है, सॉल्व करते हैं और आप तो सॉल्व करना जानते ही होंगे, फिर भी देखिए हमको पढ़ना है समाकलन। और ये क्लास कौन सा है दोस्तों? क्लास है हम लोगों का ट्वेल्थ, बारह का क्लास है। और ये है दोस्त क्या है तो मैथ है। क्या है? मैथ, गणित। तो हम लोग पढ़ेंगे और ए नंबर बनाएंगे। बहुत आसान प्रश्न है दोस्तों, बहुत आसान है, वेरी वेरी इजीली क्वेश्चन। दोस्त आप ध्यान से देखिएगा, अंत तक देखिएगा। मुझे आशा है और विश्वास भी है कि आपको ज़रूर समझ में आएगा। देखिए अब यहाँ क्या करेंगे दोस्तों, जो ये प्रश्न हो गया, प्रश्न में हम ये sine x plus cos x है, इसको अलग अलग क्या कैसे करते हैं, यहाँ ध्यान दीजिएगा। यहाँ हम क्या करेंगे, समाकलन का सिंबल देंगे इंटीग्रल का, और यहाँ साइन लिखेंगे, साइन एक्स डी एक्स लिखेंगे और बीच में प्लस है तो प्लस दे करके फिर उसको अलग कर देंगे, कॉस को कॉस को लिख देंगे। यहाँ आप देख ही सकते हैं। अब आपका sine x d x plus cos integral cos d x, ठीक है। अब यहाँ से क्या करेंगे, साइन का दोस्त होता क्या है, ध्यान से देखिएगा। साइन का होता है माइनस में कॉस एक्स, ठीक है, और कॉस का होता है प्लस में साइन एक्स प्लस सी। अब दोस्तों हम आगे नहीं जा सकते हैं क्योंकि यहाँ आंसर आपका आ गया। अब ऑप्शन बी बनाएंगे दोस्तों। बी क्या है आप देखिए ध्यान से, बी में है cosec x into cosec x plus cot x d x, ठीक है। अब दोस्त यहाँ से क्या करेंगे कि सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे, इससे इसमें गुणा कर लेते हैं, तो क्या हो जाएगा, कॉसेक स्क्वायर एक्स हो जाएगा और उसके बाद से हो जाएगा प्लस में cosec x into cot x, ठीक है। क्या हो जाएगा आप तो देख सकते हैं कि cosec square x plus cosec x into cot x. अब क्या करेंगे, जैसे उसको अलग अलग लिखे वैसे इसको हम लोग क्या करेंगे कि अलग अलग लिख लेंगे। यहाँ स्क्वायर एक्स डी एक्स हो गया, एक अलग हो गया, ठीक है। और यहाँ से प्लस फिर इंटीग्रल का सिंबल देंगे और इसको लिखेंगे cos x into cot x d x, ठीक है। कोई दिक्कत है? कोई दिक्कत है तो ज़रूर कमेंट करिएगा दोस्तों। और यहाँ अब इसका वैल्यू होता है, इसका वैल्यू होता है cosec square x d x का हो जाता है माइनस में कॉट एक्स, माइनस में होता है कॉट एक्स। अब रही बात इसकी कि कॉसेक एक्स और कॉट एक्स, तो कॉसेक एक्स कॉट एक्स जो आप यहाँ देख रहे हैं इसका वैल्यू हो जाता है माइनस में कॉसेक कॉसेक एक्स, ठीक है, प्लस में सी। अब यहाँ हम लिखेंगे माइनस में कॉट एक्स प्लस माइनस माइनस हो जाएगा और कॉसेक एक्स प्लस सी। दोस्तों ये हमारा दूसरा ऑप्शन का आंसर हो गया, दूसरा ऑप्शन का आंसर हो गया। अब आगे देखते हैं, आगे फिर एक और ऑप्शन है जो बहुत मज़ेदार है, बहुत आसान है। ये ऑप्शन नंबर डी है और डी को हम लोग लिखेंगे जैसे उसमें आपका sorry A B C C है दोस्तों, डी नहीं है, सी है। यहाँ लिखेंगे वन माइनस साइन एक्स बटा में रहेगा cos square x d x, ठीक है। और यहाँ से दोस्त क्या करेंगे, ये होने के बाद हम क्या करेंगे, अलग अलग इससे अलग अलग भाग दे देंगे। जैसे आप देख लीजिए, यहाँ एक बटा कॉसेक हो जाएगा, सॉरी कॉस स्क्वायर एक्स हो जाएगा, फिर बीच में माइनस है तो माइनस हो जाएगा, यहाँ साइन हो जाएगा, साइन एक्स बटा कॉस स्क्वायर एक्स हो जाएगा, ठीक है। और यहाँ से घेरेंगे और इंटू में डी एक्स दे देंगे। अब क्या करेंगे कि इसको हम देखते हैं तो वन बटा कॉस स्क्वायर यानी सेक स्क्वायर के रूप में हो जाएगा दोस्त, यहाँ हो जाएगा सेक स्क्वायर एक्स और इसको अलग कर देते हैं, डी एक्स लिख देते हैं, बीच में माइनस है माइनस लगा देते हैं, फिर ऐसे लिखते हैं और यहाँ लिखते हैं आपका <clears throat> यहाँ लिखते हैं, अब देखिए ध्यान से देखिएगा, यहाँ साइन भी है, ठीक है, और यहाँ आ, आपका कॉस स्क्वायर डबल दो बार है, तो यहाँ हम लिख देते हैं ऐसे, यहाँ एक बार कॉस लिख देते हैं यहाँ और एक बटा कॉस लिख देते हैं यहाँ। कोई दिक्कत कोई दिक्कत नहीं, क्योंकि गुणा करेंगे तो कॉस से कॉस में करेंगे कॉस स्क्वायर होगा, साइन से साइन में फिर सेम हो जाएगा। तो अब इसका मान तो अब चलिए लिखिए दिए इसको, तो मान तो बाद में लिख देते हैं, और माइनस अब इसका कितना हो जाएगा साइन साइन थीटा बटा कॉस थीटा यानी साइन एक्स बटा कॉस एक्स यानी टेन एक्स, क्या हो जाएगा दोस्त टेन एक्स, और ये क्या हो जाएगा तो सेक एक्स, क्या हो जाएगा दोस्तों सेक एक्स, और ये हो जाएगा डी एक्स। यहाँ करिए। अब क्या करिएगा कि इसका वैल्यू जो होता है, ध्यान दीजिएगा, इसका वैल्यू कितना होता है, तो sec square x d x का समाकलन हो जाता है आपका टेन टेन एक्स, ठीक है, और इतना का हो जाता है माइनस तो ही है, प्लस में सेक हो जाता है, सेक एक्स प्लस सी। अब दोस्त हमारा इस किसका हो गया, तो इसका आंसर हो गया, कोई दिक्कत नहीं। दोस्तों अगला प्रश्न हम लोग देखेंगे। अगला प्रश्न है एफ एक्स एफ एक्स बराबर four x cube minus six द्वारा परिभाषित फलन एफ का प्रति अवकलज यानी समाकलन। एफ ज्ञात कीजिए जहां एफ जीरो बराबर क्या है, तो तीन दिया हुआ है। दोस्त ध्यान से देखिएगा। अब इसको हल हम लोग करते हैं बहुत आसान तरीका से कि एफ एक्स को पहले हम लोग ले लेते हैं कि एफ एक्स का एक प्रति अवकलज यानी समाकलन, प्रति अवकलज, ठीक है, प्रति अवकलज यानी प्रति अलग रहेगा, अवकलज अलग रहेगा, ठीक है। एक्स के पावर कितना दिया है, यानी ये कहाँ था पहले, इस आप डिफरेंशियल हुआ है, ये आएगा ऊपर, समझ गए ना, ये यहाँ आएगा तो ये घटेगा यानी फोर हो जाएगा, अब माइनस में छः एक्स हो जाएगा। अब ध्यान दीजिएगा, अब इसका हम डिफरेंशियल करेंगे तो इतना होगा, समझ में आ रहा है ना, करेंगे तो इतना होगा, ध्यान से देखिएगा, ठीक है। अब चूंकि अब इसको दिखा भी देते हैं यहाँ चूंकि लिख करके, ठीक है। अब यहाँ हम करते हैं डी बाई डी एक्स और इसको लिख लेते हैं, इसमें x के पावर फोर माइनस छः एक्स, और इसको हम ज्ञात करते हैं तो अब देखिए फोर एक्स क्यूब हो जाएगा और माइनस में छः होगा, ठीक है, छः होगा होगा ना। अब हम करेंगे कि ये जो मान मेरा निकला हुआ है ये क्या है जी, एफ है, क्या है दोस्तों, एफ का है। तो हम यहाँ लिखेंगे एफ एक्स बराबर लिखेंगे दोस्तों एक्स के पावर फोर, जो मान ये निकला है यहाँ हम जो रखे हैं वो किसका मान है, इसका है, फोर माइनस छः एक्स प्लस सी देंगे, द्वारा दिए है, द्वारा दिया है। और यहाँ हम चाहें तो लिख सकते हैं कि इसलिए इसलिए प्रति अवकलज प्रति अवकलज प्रति अवकलज एफ, ठीक है, एफ। तो अब दिया हुआ है, यहाँ हम लिखेंगे कि एफ जीरो बराबर तीन और यहाँ ब्रैकेट में लिखेंगे क्या है जी दोस्तों, दिया है, इतना तो आपका प्रश्न में दिया हुआ था। और उसके बाद हम क्या करेंगे, जहाँ ये एफ एक्स है उसके जगह पर हम क्या रखेंगे, तो वहाँ तो एफ जीरो दिया था ना, तो एफ जीरो बराबर तीन दिया था, तो इससे हमको प्राप्त क्या हुआ, तो इसके जगह पर यहाँ हम थ्री रख थ्री रखते हैं, और यहाँ जहाँ आपका संख्या, जैसे यहाँ हम क्या करेंगे, इसमें जीरो रखेंगे, ध्यान दीजिएगा, यहाँ जीरो रखेंगे, यहाँ जब जीरो रखेंगे तो हमारा होगा कि एफ जीरो, यानी कहने का उद्देश्य है कि यही सी है, सामने दिख रहा है ना सी, तो जब यहाँ जीरो आ गया तो यहाँ जीरो होगा, ठीक है, एक यहाँ जीरो होगा, यहाँ यहाँ होगा, होगा ना। लेकिन जब यहाँ हम जीरो रखेंगे तो यहाँ इस जीरो एफ जीरो का वैल्यू कितना होगा, तीन होगा जो दिया हुआ है। तो यहाँ हम क्या लिखेंगे, जीरो का घात में फोर लिखेंगे, माइनस फोर इंटू जीरो लिखेंगे, और प्लस में क्या लिखेंगे दोस्तों, सी लिखेंगे। क्या लिखेंगे, सी लिखेंगे। कोई दिक्कत है तो सी लिखेंगे। अब क्या करेंगे कि थ्री बराबर क्या हो जाएगा, ये जीरो हो जाएगा, ये भी जीरो हो जाएगा, प्लस में सी हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं, दिक्कत है। अब क्या होगा, थ्री बराबर क्या बच गया, सी, यानी सी का मान आपका कितना आ गया, तो आपका थ्री आ गया। तो यहाँ सी बराबर आप क्या लिखे, तो थ्री लिखे। अब क्या लिखिएगा, अतः में आप लिख सकते हैं अतः, अब एक समीकरण बनेगा और समीकरण यही है, और c का मान यहाँ क्या आ जाएगा, थ्री आ जाएगा। अतः अभिष्ट समाकलन, अभिष्ट प्रति अवकलज प्रति अवकलज एफ एक्स बराबर एक्स के पावर फोर माइनस छः एक्स, और c के जगह पर क्या आ जाएगा दोस्तों, थ्री आ जाएगा, ठीक है। अब द्वारा परिभाषित परिभाषित ठीक है, परिभाषित एक अद्वितीय फलन है। अभी आपका पूरा पूरा हल हो गया दोस्त, पूरा हंड्रेड परसेंट आपका उत्तर आप देख लिए, और मुझे आशा है कि आपको समझ में आया होगा, और मुझे विश्वास भी है कि आपको समझ में आया होगा। और यदि इस चैनल पर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए, बेल आइकन को प्रेस करिए और शेयर भी करिए। धन्यवाद। फिर हम लोग अगले वीडियो में मिलेंगे।